हेलो दोस्तों दोस्तों ये रिमाइंडर उन सभी कैंडिडेटों के लिए है जिनको अपीयर होना है JKPSI exam में ऑन ट्वेंटी सेवन्थ मार्च को। दोस्तों बहुत सारे कैंडिडेट्स होते हैं जो पहले एडमिट कार्ड को फ़ोन में डाउनलोड करते हैं, किसी फ्रेंड को व्हाट्सएप पर सेंड करते हैं या किसी कंप्यूटर वाले को सेंड करते हैं, उसी स्क्रीनशॉट को प्रिंट करके वो एग्ज़ाम सेंटर में जाते हैं एग्ज़ाम देने के लिए।
फिर एग्जामिनेशन
वहाँ पे क्या होता है, कुछ ऑफिसर्स वहाँ पे बैठे हुए होते हैं जिनका काम होता है एडमिट कार्ड को स्कैन करना। लेकिन जब वो इस तरह का एडमिट कार्ड स्कैन करते हैं, ये एडमिट कार्ड वहाँ पे स्कैन नहीं होते हैं। तो अगर आपने भी इस तरह का एडमिट कार्ड डाउनलोड करा हो तो डायरेक्टली एडमिट कार्ड को कंप्यूटर से प्रिंट कीजिए। उस एडमिट कार्ड को स्कैन होने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है वहाँ पे। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स क्या करते हैं, पहले वो एडमिट कार्ड को डाउनलोड करते हैं, फिर स्क्रीनशॉट लेके किसी फ्रेंड को सेंड करते हैं प्रिंट करने के लिए, फिर वो एडमिट कार्ड वहाँ पे स्कैन नहीं होता है।
उसको
तो एडमिट कार्ड को कंप्यूटर से प्रिंट आउट कीजिए, इसमें बार कोड लगा हुआ होता है, वहाँ पे स्कैन होता है।
वो ईज़िली है।
तो दोस्तों ये प्रॉब्लम कुछ कैंडिडेटों के साथ हुई थी during the finance account assistant exam. उस दिन भी एक दो कैंडिडेटों ने मुझे बताया था हमारे साथ ऐसी प्रॉब्लम हुई थी एग्ज़ाम हॉल में। तो आज मुझे याद आया, मैंने मुनासिब समझा कि मैं आपको ये बता दूं। तो दोस्तों thank you, best of luck for this examination.